हेलो गाइस, cooking blog में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज बनने वाली है बहुत ही खास रेसिपी। आज हम veg burger बनाएंगे घर में, बिल्कुल देसी स्टाइल से। तो ये देखिए, चार चम्मच पोहा है, चूड़ा भी इसे बोलते हैं। इसे हम धोकर थोड़ी देर छोड़ दिए थे तो ये अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। अब इसे हम हाथों से अच्छे से मसल लेंगे। पहले हमें बर्तन में पोहा को ही मसलना है, सारी सामग्री ले लेंगे तो ये अच्छे से मैश नहीं होगा, इसलिए पहले पोहा को अच्छे से मैश कर लेंगे। इसके बाद चार उबले हुए आलू लेंगे। आलू को हम ग्रेटर से ग्रेट करके डालेंगे, इससे ये एक जैसा निकलेगा और हमें मिक्स करने में आसानी होगी। तो आलू को पहले हम ग्रेट कर लेंगे। और घर के ही सामानों से आज हम बनाएंगे बर्गर के लिए टिक्किया। तो यहाँ देखिए, एक बारीक कटा हुआ प्याज डाल दिए हैं आलू में। इसके बाद हम थोड़ा सा पिज़्ज़ा सीजनिंग डालेंगे, इससे बहुत बढ़िया स्वाद आ जाएगा। और इसके बाद हम चिली फ्लेक्स डालेंगे। तीखा आप अपने पसंद के अनुसार यहाँ पर रख सकते हैं। तो चिली फ्लेक्स डाल दिए। इसके बाद हम स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और थोड़ी सी हरी धनिया पत्ती बारीक काट के डाल देंगे और दो हरी मिर्च बारीक काट के डालेंगे। इसके बाद हम ब्रेड क्रम लेंगे। तो ये घर में बनाया हुआ ब्रेड क्रम है, ब्राउन ब्रेड से हम बनाए थे तो वही डाल देंगे। आप चाहे तो मार्केट का भी यहाँ पर डाल सकते हैं। और सभी को अच्छे से हम हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे आलू में। तो यहाँ पर आप अपने पसंद की सब्जियाँ भी डाल सकते हैं। मेरे घर में अभी कोई सब्जी नहीं थी इसलिए हम नहीं डाले हैं। आप यहाँ पर गाजर, शिमला मिर्च वगैरह सभी डालकर मिक्स कर सकते हैं। तो देखिए, हाथों पर हम तेल लगा लिए हैं। अब थोड़ा सा पोर्शन लेंगे हम आलू का और यहाँ पर टिक्किया अच्छे से बनाकर तैयार कर लेंगे। जितने साइज की टिक्किया हमें चाहिए उस साइज के हम बना सकते हैं। और ये ब्रेड क्रम्ब है, इसे हम इसमें कोट कर देंगे। देखिए इस तरह से टिकिए में अच्छे से। अब इसे हम ऐसे इस तरह से बनाकर हम सारा साइड में रख लेंगे और इसके बाद हम तेल गर्म करेंगे। तो सारा टिक्किया हम पहले बना लिए थे। इसके बाद चूल्हा जलाए हैं और इसके ऊपर हम एक फ्राई पैन रखे हैं और इसमें तेल डालकर अच्छे से गर्म होने दिए हैं और इसमें हम एक एक टिकिया डालकर फ्राई कर लेंगे। ऊपर से तेल भी डालते जाएंगे, जैसे ऊपर आपका टिकिया अगर पूरा नहीं तेल में जा डूब रहा हो तो आप ऊपर से हल्का हल्का तेल डाल सकते हैं इस तरह से। और दो चम्मच की सहायता इससे हम इसे अच्छे से पलट लेंगे। और ये देखिए कितना क्रिस्पी टिकिया बनकर हमारा तैयार हुआ है। तो अब हम बन को निकाल लेते हैं। ये मार्केट से ही हम बन लाए थे।
तो देखिए इस पैकेट खोल के हम निकाल लिए, एक पैकेट में चार बन था। तो इसे हम तल कर बनाएँगे बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल में, जो हमें रोड के किनारे ठेले पे लोग बना के देते हैं ना तल के। एक ही ब्रेड हम तले थे क्योंकि ज़्यादा ऑयली खाना कोई भी खाना नहीं चाहता है, तो बस हम एक आपको दिखाने के लिए तल रहे हैं, आप लोगों को दिखाने के लिए। आप इस तरह से भी बना सकते हैं या फिर आप इसे बटर लगा के तवे पर हल्का सा सेक कर भी बना सकते हैं। तो देखिए ब्रेड हम तल लिए हैं, एक ही ब्रेड तले थे यहाँ पे। और देखिए इसे बीच से कट कर लेंगे। अब इसमें हम बिल्कुल देसी स्टाइल से हम बना रहे हैं बर्गर। तो यहाँ पर हम इमली की खट्टी मीठी चटनी लगाएंगे। आप चाहे तो यहाँ पर टमाटो केचप, मेयोनीज वगैरह सब भी लगा सकते हैं, लेकिन हम तो बिल्कुल देसी स्टाइल से बना रहे हैं। तो यहाँ पर हम इसके बाद टिकिया जो फ्राई किए थे वो लगाएंगे और इसके ऊपर कुछ सब्जियाँ डाल देंगे, जैसे स्लाइस में कटा हुआ प्याज, खीरा, टमाटर, जो भी आपके पास है सभी डाल सकते हैं इसमें। और इसके ऊपर हम थोड़ा सा काला नमक डालेंगे और थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर डालेंगे और ऊपर से चीज़ डालेंगे। चीज़ आप खाना पसंद करते हैं तो डालें, नहीं खाना पसंद करते हैं तो नहीं भी डाल सकते हैं। ये हमारा देसी स्टाइल में बर्गर बनकर तैयार है। तो मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बतलाइएगा। और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब।